आपका अपने यूटूब चैनल खेवाल स्टुडी पॉनेट पर स्वागत है मैं आज आप लोगों को कच्छा भार्वी का एक बहुत पांत्पूर टॉपिक परकास का बेती करण पढ़ाने वाला हूँ पिसले लक्षर में हम लोगों ने परकास का बेती करण क्या होता है परकास की जो पैडामी आयाम होती है दो तरंगों के मिलने से वो क्या होती है उसके लिए एक फार्मूला हम लोगों ने प्राप्त कर लिया था जो किया blackboard पे है जब दो तरंगे चलती है जिनकी आयाम A1 वा A2 होती है जब यह आपस में मिलती है इनका बेति करण होता है प्रगास का अध्यार ओपन होता है तो हमें एक नई तरंग मिलती है जिसका आयाम जो है वो दोनों तरंगों से अलग होता है उस आयाम को ग्यात करने के लिए आर्मूला प्राप्थ हुआ था ये पिछले लक्षर में एक्वाल टू अंडरूट एवन इस्क्वाइर प्लस टू एवन एटू इंटू कॉस फाई जैसा कि हम लोग पढ़ चुके हैं कि कोई बैब जब चलती है तो उसका जो दिस्थापन होता है तरंग के संचन के दिसा के लंबहुत दिस्थापन वाई बराबर ये शाइन उमेगा टी होता है कि जैसे कोई बेब ऐसे चल रही है यूँ ऊपर ऐसे ऐसे तो टी सेकेंड में कोड़िये बेग से आगे बढ़ रही ओमेगा ये कोड़िये बेग है ती सेकेंड में मानलो तरंग यहां अधिकरन होता है यह यह जो है आयाम है आयाम मींस तरंग के द्वारा यह मैक्शममम थाइकी गई दूरी पलस के पलस होगी तो यह माइनस होगी तो इसके लिए हम लोगों ने क्या देखा था कि प्रडामी आयाम प्राप्त हो गया अब एक कुस्चन और हम लोग पढ़े थ आयो कांस फाई कामान है यह वह मैक्शमम म्हों कितना होता है जीरो ऐसका होताइए तो जो कास फाई है वह अगर एक हो चाहिया कैया थेख यह यदि हम लोगों निमाना था यह प्रफम व्याभ हो गया एवन एक दिर्थीय व्याभ हो गई ए2 अगर दोनों में जो कलांतर है वो जीरो हो फाइव रावर क्या हो जीरो तो क्या होगा जो हमें आयाम मिलेगा वो अधिक्तम होगा क्योंकि कास जीरो का मान जो है वो maximum एक होता है तो अब अगर 5 ब्राबर 0 है तो कास इसका एक यहां कास 5 के जगब एक रखेंगे तब पढ़ामी आयाम ए ब्राबर हो जाएगा अंड़रोट एक ही आएगा ना अब हम लोह के पास एक फार्मूला था मेरे प्यारे दोस्तों A plus B का whole square A plus B का whole square equal to A square plus B square plus 2AB ठीक इससे compression कराने पर A1 A2 यह A माल लेंगे यह B माल लेंगे तो A square plus B का square plus 2AB अगर हम लोग चाहें तो A बराबर क्या हो जाएगा A1 plus A2 का whole square ठीक आप देखिए किसी भी संख्या पर अगर root है और square है तो square और root दोनों हम लोग हटा देते हैं यहां क्या होगी square और root हम लोग दोनों हटा देंगे तो जब हटा देंगे तो यह बराबर क्या मिलेगा हमको A1 plus A2 मतलब दोनों तरंगे आपस में जुड रही है और इनका आयाम जुड रहा है अर्थात इस condition में क्या होगा शंपोशी वेतिकरण होगा शंपोशी वेतिकरण क्योंकि आयाम बढ़ रहा है न तो आयाम बढ़ रहा है अब यह 2 पुना कब होगा यहां से 0 से चला मानलो यह वेब तो पुमा जी druk कब होगा भई ये चलेगा 280 रेडियण 180 को हम लोग रेडियन भी अब 180 उपर चलेगा तो 180 नीचे भी चलेगा यह भी तो मतलब फिर 2 radian के बाद फिर यह 0 पर आ जाएगा 2 radian चलने के बाद 0 पर आ जाएगा तो यह कलांतर है संपोशी व्यती करन के लिए जो कलांतर होगी 0, 2 pi फिर 2 pi में 2 pi फिर जुड़ेगा तो फिर 0 पर आएगा तो 2 pi, 4 pi ऐसे क्या हो जाएगा 6 pi ऐसे 8 pi मतलब यूँ चलता रहेगा यूँ माना जाए तो हमारा जो है पैटर्न जो बनेगा 5 बराबर बनेगा 2 n pi जहाँ पर n बराबर क्या हो जाएगा 0, 1, 2, 3, 4 5 ऐसे अनन तक कुछ भी रखो जब आप 0 रखोगे तो यह 0 हो जाएगा जब आप 1 रखोगे तो 2 pi हो जाएगा 2 रखोगे तो 2 pi 3 रखोगे मतलब यह sum है ना शंपोशी याद करने का कलांतर याद करने का जो idea है संपोशी कलांतर याद करने का मतलब sum जितनी भी जो radian आएगा वो sum संख्या का गुड़ज होगा ऐसे यह देखिए 2 radian, 4 radian, 6 radian 8 radian n बराबर यह 0, 1, 2, 3, 4, 5 अब इसके लिए पतांतर जो होगा दो तरंगों के पत्में अंतर पतांतर बराबर होता है lambda upon 2 radian into कलांतर into कलांतर जब हम लोग कलांतर निकालेंगे तो कलांतर क्या है lambda upon 2 pi into 2 n pi तो pi से pi क्रास होगा और 2 से 2 दोनों कर जाएगा तो क्या बचेगा n lambda अब यहाँ plus minus दोनों हो सकता है क्योंकि ब्याप plus में भी जा रही है और minus में भी जा रही है यह उपर वाला plus तो नीचे वाला minus तो यह plus minus लिख सकते हैं आप लोग यह जो पठांता रहे किसके लिए है यह संपोशी बयतिकरण के लिए चल लिए scream shot लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं यह संपोशी बयतिकरण होगा जब कास का मान maximum होगा तो जो मान हमें पराप्द होगा वहा Алcor शंपोशी बयतिकरण होगा चलिए देखते हैं, कास का मान मिनमम कितना होगा, तो कास 90 का मान 0 होता है, जो की मिनमम होता है, कास 90 का मान, मिनमम जो होगा, कास का मान, वो माइनस 1 होता है, मैक्समम पलस 1 होता है, कास का मान, और मिनमम क्या होता है, माइनस 1, ठेक, क्योंकि माइनस 1 जो है, वो 0 से भी कम हो जाती है, जब देखे, कोण यहाँ 0 होता है, तो यह 0 होता है, लेकिन जब यहाँ चला आता है, 180 पे, तो यह म मतलब यहां 0 पर ये आपका 1-1 ठीक तो क्या होगा कि कास का जो मिनमम मान होगा कास 5 इक्वल टू यह हो जाएगा – 1 कास 5 का निवंतब मान है अब – 1 रखेंगे खास 5 तो क्या हो जाएगा अब – 1 ये क्या बताय थे यहां होगा जीरो वह ज़िए यहां आंगे तो का माइनस एक होगा यग जब पूरा कास का माइनस एक हो गा तो कितना डिगरी हमारी चलने के बाद वा अंडेट्टी क्योंकि 110 एक्वल्य तो टूवड होता है वब रेडियं होता है मेरे प्याडियोे तो फिर यह होगा 180 मदलब रेडियन 5 बराबर क्या बनेगा हमारा रेडियन बनेगा को है अब फाइव बराबर फह मान डेडियन यह हमारी क्या बन गे क्लांतर बन गई अब अगर यह काश 5 के जगापे फन डख दे दremmas नियुंतम मान मैक्समाम मान वन होता है का श्वाई का लेकिन नियुंतम मान कितना होता है नियुंतम मान जो होता है वो माइनस वन होता है तो अब यहां रखेंगे तो यह a1 का square प्लस 2a1 इंटो 2a2 और मैनस 1 रखेंगे तो क्या होगा ए मैनस हो जाएगा अब मैनस हो जाएगा तो यह बनेगा a1 का square plus a2 का square और plus minus minus 2 a1 into a2 अब हम लोगे पास minus वाला फर्मुला है a minus b का whole square equal to होता है a का square plus b का square minus 2ab तो अब क्या होगा यहाँ plus था तो हम plus लगाए थे अब अगर minus आ गया तो क्या होगा minus हो जाएगा अब minus हो जाएगा तो a1 minus a2 अब देखिए यहां आयाम घटरा है मतलब जो आयाम मिल रही है वो आयाम घटेगी जब आयाम घटेगी तो जो भी पैडामी तीबरता मिलेगी वो क्या होगा जो भी पैडामी बेतीकरण होगा पैडामी आयाम होगा वो घट रहा है अर्थाज जो बेतीकरण होगा वो 82 बेतीकरण होगा अर्थाज جिन बंदूओं पर ये दोनों दोनों तौक्रंगे आपस में मिलेंगे अध्यारोपण की सिद्दान से कुछ बिंदू पर क्या होगी बिनासी बेतिकरण में वहां ती ब्रता बहुत कम पाई जाती है या एकदम यू कह सकते हैं अधीप फिरिंजे या अधीप पट्या प्राप्त होती है तो यह आप देखे इसक्वार रट जाएगा रूट जाएगा तो यह पराबर एकसे चल रही है तो बाई 2018 पर कितना हैएist80 यहां फिर इसी कंडिशन पर कितना कोण तैंगी तूइड़ेंगी न फिलिए एक रीटरी ना फिर यहां फिर यहां आएगी न जीरो पर तो अब हम लोग क्या कहेंगे फिर एक रेडियन में फिर कितना जोड़ेंगे भाई एक रेडियन यह एक रेडियन यह फिर उसी कंडिशन पर आएगी न तो क्या टू रेडियन जोड़ेंगे तो जो कलांतर बनेगा फाई वो क्या बनेगा आपका रेडियन फिर दो रेडियन जुड़ेगा तीन रेडियन फिर तीन में दो रेडियन तब फिर उसी पोजीशन पर आएगी तो तीन दो पाँच रेडियन ऐसे रेडियन यूँ बढ़ता जाएगा मतलब यूँ लिखा जाए तो इसके लिए जो कलांतर होगी 2N-1 into lambda into pi अब आप n का मान अगर 0 रखोगे तो यह pi आ जाएगा क्योंकि माइनस pi अगर n का मान 1 रखेंगे n बराबर क्या होगा यहां n बराबर 1 2 3 कहीं कहीं आपको यह प्लस भी मिलेगा 2N-1 ठेक तो अब यह रखेंगे 1 तो दो एक्कम दो और एक गड़ जाएगा तो एक रेडियन फिर दो रखेंगे तो इसनननी छे मिर पे घड़एगा 5 रखेंगे तो दो एक म्त इस Lisa एगाएगी क्या बचेगा यह आपकी कलांतर है लेकिन पत्सांतर क्या होगी पत अंतर बराबर होता है लैमडा अपांड टू ठाए गोडए कलांतर तो कलांतर आपका यहां क्या मिल रहा है कलांतर आपका है लेंड़ा और यह कलांतर जो है यह 2N-1 इंटू रेडियन इंटू रेडियन इंटू लेंड़ा अपन्टू पाई तो क्या होगी पाई से पाई कैंसिल होगी तो हमारी जो पथांतर मिलेगी क्या मिलेगी जो पतांतर मिलेगा पत्में अंतर दोनों तरंगों के वो 2N-1 into lambda by 2 हो जाएगा तो यह क्या हुआ यह बिनासी बेती करण के लिए जो हमारी कलांतर होगी रेडियन 3 रेडियन 5 रेडियन 7 रेडियन होगी और जो आपकी पतांतर होगी वो होगी 2N-1 into lambda by 2 हो जाएगी चलिए इतने का स्क्रीन सॉट लीजिए फिर आगे बढ़ रहे हैं चलो अब जो है प्रकास की तीब्रता माल लीजिए आपके पास दो ब्यब चल रही है और दोनों की कि दो ब्यब है निकल रही है यह दो ब्यब ब्यब इसकी आयाम एवन है और एक दूसरी ब्यब है जिसकी आयाम एटू है ठीक अब क्या है कि इनकी तीब्रता जो है प्रकास की तीब्रता जब कोई प्रकास किरण चलेगी तो क्या होगी उसकी तीब्रता होगी इंटेंस्टी होगी इसकी तीब्रता मान लेते हैं और इसकी तीब्रता जो है यह आईटू है क्या है इसकी तीब्रता आईवन इसकी तीब्रता आईटू है और जो इनकी ती अनपाती होती है तो अगर हम लोग यह लिखे तो आई वन बराबर क्या हो जाएगा कि के ए वन का स्क्वाइर ठीक ऐसे अगर यह लिखे आई टू तो आपका क्या हो जाएगा के ए टू का स्क्वाइर अब अगर यहां ब्यतिक रण हो रहा है यहां व्यतिकरण हो रहा है तो यह दोनों तरंगे मिल जाएंगी और मिलने के बाद में एक नई तीसरी तरंग प्राप्त होगी तो माल लीजिए उसका प्रेडामी आयाम ए है अगर हमारे पास बिनाशी वेतिकरण हो रहा है तथा इसकी जो तीवरता होती है वह आई होगी इसकी तीवरता क्या हो जाएगी आई होगी अब हम लोग क्या करेंगे यह दोनों तरंगे आपस में जब मिलेंगी तो इसकी तीवरता यह होगी अब जो प्रेडामी तीवरता हो के एपपिश्माया होगी आछ ऐसा है आफ प्रडामी ची ब्रथा माक्श्मम गभ होगी तो तो जब सम फोशी ब्यतिककण करना सब Parlament करे लोड़ने पर का सभडामी चीवता अधिक होती है प्रडामी धी ब्रथा व्ति होती इंगिदर वह चीएग धिक होती है जब संपोशी वेतिकरण होता है तो जो पैडामी तीवर्ता होती हो क्या होती है अधिक्तम होती है क्यों क्यों क्या आयाम बढ़ेगा तो भाई तीवर्ता बढ़ेगी अधिक्तम होती है कि और बिनासी प्या होती है कि बिनासी वेतिकरण पर होने पर की ब्रता निंतम होती है अब कभी कभी एक्जाम में पूछ लेता है कि दो तरंगे अध्यार ओपित हो रही है तो इनका जो तीब्रता है अधिक्तम तीब्रता बार निंतम तीब्रता में अनुपात इतना है तो इनके आयामों में अनुपात क्या होगा या इनके आयामों में अनुपात इतना है तो इनके तीबरताओं में अनुपात क्या होगा इसके लिए क्या करेंगे अब अगर इसी को भाग कर ले तो दोनों तीबरताओं में अनुपात जो मिलेगा वो के एवन का square बटा के a2 का ispire तो इसमें ये कट जाएगा न तो जो दोनों तरंगे हैं उनकी ती बरताओं में अनुपात i1 बटा i2 equal to हमारा हो जाएगा क्या हो जाएगा a1 by a2 का whole square अगर दोनों ती बरताओं में अनुपात दिया है आया बोबे अनुपात ग्याद करना है तो ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे लेकिन अगर पूछ रहा है अध्यारोपित हो रही है दोनों तरंगे आपस में मिल रही है तो इडिकेती बरताओं में अनुपात क्या होगा इसके लिए अगर फार्मूला पूछा जा रहा है कि I minimum और I maximum में क्या अनुपात होगा तो अब हम लोग कौन सा फार्मूला लगाएंगे I minimum equal to होता है I maximum बटा I minimum तो भाई maximum होगा जब संपोशी बेतिकाण होंगे दोनों आयाम आपस में जुड़ेंगे तो के A1 प्लस A2 का होली स्क्वायर और minimum कब होगा के एक नियतांग है minimum बटा I minimum equal to हमारा हो जाएगा A1 प्लस A2 बटा A1 माइनस A2 दोनों पे स्क्वायर है कामन लेलो यह जब maximum और minimum पूछेगा तो यह फार्मूला लगाएंगे screenshot ले लीजिए तो मुए पार्मुभ लेजिए पार्मूला लेजिए पार्मूला लेजिए लेजिए